हेलो फ्रेंड्स, हम देख रहे हैं बी फार्मेसी सेकंड सेमेस्टर की organic chemistry फर्स्ट। जी हाँ दोस्तों, तो आज से हम जो है B pharmacy second semester start कर रहे हैं। हमने पोल किया था कि कौन सा सब्जेक्ट हम पहले चुने, लेकिन यहाँ पे मतलब मोस्टली मैं जीता तो हमारा बायोकेमिस्ट्री था, लेकिन जो है बायोकेमिस्ट्री में हमारे कुछ टर्म आते हैं इंपॉर्टेंट वाले ऑर्गेनिक से रिलेटेड, जैसे उसके compounds हो गए, फॉर्मूले हो गए, Structure हो गए। तो उन सब के लिए जो है हमारा ऑर्गेनिक का जानना बहुत जरूरी है। और ऑर्गेनिक शायद आपकी जिंदगी में पहली बार आई है सेकंड सेमेस्टर में organic chemistry. इलेवन ट्वेल्थ में तो बहुत बार स्टडी की थी, लेकिन यहाँ पे मतलब रिवीजन एक बार हो जाएगा अच्छे से। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे अपनी organic chemistry फर्स्ट, ठीक है। तो इसकी हमारी यूनिट फर्स्ट है classification, nomenclature एंड isomerism. तो ये हमारे तीन टॉपिक हैं, बड़े बड़े मेन टॉपिक हैं, क्योंकि ऐसा होगा कि जब भी हम आगे जितने भी केमिस्ट्री पढ़ने वाले हैं थर्ड सेमेस्टर में नहीं, आगे भी हमारी है और इसमें भी मतलब बहुत ज़्यादा है, तो उन सब में हमारा nomenclature, isomerism और क्लासिफिकेशन ये सभी कुछ हमारा जो है काम आने वाला है। तो ये वीडियोस मतलब ये ऑर्गेनिक जो भी होगी सेकंड सेमेस्टर की, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी अगर कोई सीनियर वगैरह भी हो तो वो उनका अगर मतलब कुछ छूट गया हो तो ये वीडियो वो देख सकते हैं, उनका बेसिक बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड। तो चलिए यहाँ पे क्लासिफिकेशन से हम स्टार्ट करते हैं, क्या होता है कैसे होता है। सबसे पहले हम जानते हैं organic chemistry क्या होती है। तो अगर इस जनरल टर्म में समझे ऑर्गेनिक, तो हमारी जो आपने देखे होंगे पूरे पीरियोडिक टेबल या compound में टोटल 118 compounds होते हैं और उसमें से 117 हमारे क्या होते हैं, इनऑर्गेनिक होते हैं। और एक हमारा सिंगल compound है जो हमारा होता है कार्बन, और वो कार्बन एक compound है ना, ये हमारा एक्चुअल में organic compound कहलाता है। अब इस organic compound के साथ, यानी कि ऑर्गेनिक एलिमेंट है ये हमारा कार्बन, अब इस कार्बन के साथ मिलके जितने भी कोई compound फॉर्म होते हैं वो सारे के सारे हमारे क्या कहलाते हैं, organic compounds. और हम उन सब compound की जो स्टडी करेंगे जिस केमिस्ट्री के अंदर, जिस साइंस के अंदर, जिस ब्रांच ऑफ साइंस के अंदर, वो हमारी कहलाती है organic chemistry. तो अगर हम इसको डिफाइन करें तो कर सकते हैं कि it is the branch of science which deal with the study of molecules which is made up of carbon. यानी कि हम ऐसे मॉलिक्यूल्स, ऐसे compounds के बारे में स्टडी करेंगे जो हमारा क्या है, कार्बन से मिलके बने होंगे, ठीक है। और इन मोस्ट केसेस, मतलब मोस्टली देखा जाए तो ये हमारा कार्बन जो है वो हमारा हाइड्रोजन के साथ मिलके बनता है और इसको हम हाइड्रोकार्बन बोलते हैं। इसीलिए जो है ऑर्गेनिक को कई जगह पे हाइड्रोकार्बन बोला जाता है। ये शायद बहुत लोगों ने सुना होगा, मतलब कार्बन प्लस हाइड्रोजन। जैसे एग्जाम्पल समझो, ये हमारा कार्बन है, ये हाइड्रोजन है। तो पहला हम सबसे सिंपल समझते हैं मीथेन वाला सी एच फोर। तो यहाँ पे क्या है, ये हमारा कार्बन है और इसके साथ मिलके हमारे क्या है, चार हाइड्रोजन बॉन्ड यहाँ पे हमारे जुड़ गए हैं और ये हमारा सी एच फोर compound बन गया, इसको हम बोलते हैं मीथेन। तो ये था वेरी फर्स्ट एग्जाम्पल है हमारे organic chemistry का, ठीक है फ्रेंड। बाकी हमारे सी टू एच फाइव हो गए, ईथेन हो गए, मतलब बहुत ज़्यादा हम आगे आगे जैसे जैसे चलते जाएंगे इनको हम जो समझते जाएंगे। बाकी बात करें नोट्स की, तो हमारी वेबसाइट W W W dot Carewell pharma dot in, वहाँ पे फ्री में सारे नोट्स अवेलेबल हैं, आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं इजी तरीके से। बाकी ये वाले जो नोट्स हैं ये अभी हमने न्यू प्रिपेयर किए हैं, तो इनको आप यहाँ से देख सकते हैं और नोट डाउन साथ के साथ कर सकते हैं। अब हम समझते हैं क्लासिफिकेशन वाला। तो क्लासिफिकेशन हमारी मतलब मेन है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको आप अच्छे से, मतलब ये हमारी टोटल है, इसको आप अच्छे से याद कर लेना कैसे क्या है, और यही आपकी आगे तक काम आने वाली है। और अगर क्वेश्चन आ भी जाता है बाई चांस क्लासिफिकेशन के ऊपर पहला आ भी जाता है, मोस्टली केस में आता है, तो यहाँ पे क्या करना है, आपके पास जो भी ये पूरी क्लासिफिकेशन होगी इसको आपको बना देना है पहले अच्छे से, आपको पहले organic chemistry compounds की डेफिनेशन लिखनी है, देन आपको ये बनाना है, देन आपको एक एक को डिफाइन कर देना है। आपका क्वेश्चन 10 के अकॉर्डिंग होगा, वो भी ठीक हो जाएगा। बस डिफाइन करना है और साथ में आपको एग्जाम्पल लिखना है। समझते हैं क्या होता है ये क्लासिफिकेशन। तो यहाँ पे जो हमारे organic compounds है ये बेसिकली दो भागों में डिवाइड है, यहाँ open chain compounds और यहाँ पे क्लोज चेन। इसको हम एलिफेटिक बोलते हैं। वैसे एलिफेटिक अंदर के भी हमारे टर्म है और ये हमारे Cyclic, मतलब यहाँ पे क्या होगा क्लोज रिंग, यानी कि जो भी हमारे compounds होंगे वो क्लोज होंगे। जैसे ये समझो कार्बन से हमारे कार्बन जुड़े हैं तो ये हमारे कार्बन जुड़ते जा रहे हैं, हमारा इस तरह compound बनना। लेकिन रिंग वाले क्या होंगे, कार्बन से हमारे कार्बन जुड़ रहे हैं, जुड़ रहे हैं और ये फाइनली हमारे क्या है, मतलब एक क्लोज्ड Structure फॉर्म होगा। और ये हमारा क्या है, ओपन है। देखो तो इस तरह बस आप एग्जांपल समझो, अभी हम आगे एग्जांपल देखेंगे। तो ये हमारा क्या है, क्लोज्ड है, ये हमारे क्या है, रिंग फॉर्म में है। तो इस तरह ये हमारे एग्जांपल है। फिर हमारे एलिफेटिक हमारे दो भागों में डिवाइड है, सैचुरेटेड, अनसैचुरेटेड। देन हमारे ये आते हैं एल्केन्स और ये वाले हमारे बढ़ते हैं एल्कीन्स और एल्काइंस में। फिर ये हमारे होमोसाइक्लिक देन हेट्रोसाइक्लिक। होमोसाइक्लिक हमारे अगेन दो में हो जाते हैं, एलिसाइक्लिक और एरोमेटिक, ठीक है। बाकी ये वाले जो हमारे compounds है ना, ये हमारे इस वाली ऑर्गेनिक जो हमारी यानी कि सेकंड सेम की है, इसके अंदर हमारे आते हैं एल्केन्स और एल्कीन्स। तो हमारा इसके जो नेक्स्ट यूनिट है वो हमारा इन्हीं के ऊपर है, तो इनके ऊपर डिटेल्स में हम नेक्स्ट यूनिट से पढ़ेंगे ही। अभी सिर्फ हमको इसका डेफिनेशन जानना है और एग्जांपल। सबसे पहले समझते हैं हम एलिफेटिक वाले, इसी के मतलब अकॉर्डिंग चलेंगे। ये आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट खींच लो या नोट्स इसके बना लेना, ठीक है फ्रेंड। तो एलिफेटिक हमारे क्या होते हैं कि these are those organic compounds, यानी कि ये वो organic compounds होते हैं जिसमें क्या होता है हमारे जो कार्बन कार्बन आपस में अटैच होंगे वो ब्रांच फॉर्म में होंगे या फिर स्ट्रेट चेन फॉर्म में होंगे, Cyclic नहीं होंगे। मतलब वही यहाँ पे ये हमारे मैंने बताया Cyclic नहीं होंगे Structure. जैसे एग्जाम्पल समझो हमारा ईथेन हम ले लेते हैं, ये nomenclature जो है हम नेक्स्ट मतलब इसके जो नेक्स्ट वीडियो हमारी होगी आइसो में वो nomenclature वाली, उसमें हम इसको समझ ही लेंगे। तो एग्जाम्पल समझो ये हमने ले लिया C S three C S three, तो ये हमारा होगा क्या होगा, ये मीथेन होगा। अब आप यहाँ देख सकते हैं ये क्या है कि हमारी स्ट्रेट चेन में है, ठीक है फ्रेंड। अगर हम एक और एग्जाम्पल ले लें C S three C S two C S three, ये हमारा क्या होगा यहाँ पे, ये हमारा सॉरी ईथेन है दो कार्बन वाला, ये हमारा होगा यहाँ पे प्रोपेन तीन कार्बन वाला। तो ये nomenclature है वो हम नेक्स्ट में समझेंगे अच्छे से, यानी कि आप इतना समझो यहाँ पे जो हमारे compounds होते हैं वो स्ट्रेट चेन में होते हैं। आपको बस ये डेफिनेशन याद रखनी है अच्छे से। देन इसका जो है एग्जाम्पल, प्रोपेन हमारे होते हैं सिंगल बॉन्ड वाले, ईथेन होते हैं डबल बॉन्ड वाले और प्रोपाइन होते हैं यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड यूज होता है। अब ये क्यों आ रहे हैं, क्योंकि इसी के अंदर हमारे सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड आते हैं, ठीक है। तो हम सैचुरेटेड compounds आप समझते हैं जो हमारा इसका नेक्स्ट पार्ट है, बस आपको ये याद रखनी है। अगर आपने इसको याद रख लिया फिर आपको डेफिनेशन सबकी याद हो जाएंगी। सैचुरेटेड देखते हैं क्या है हमारे कि these are those organic compounds in which carbon attach carbon with a single bond, यानी कि जो हमारा कार्बन है ये कार्बन ये कार्बन ये आपस में सिंगल बॉन्ड के द्वारा कनेक्ट होंगे। और सिंगल डबल बॉन्ड क्या होते हैं, जैसे ये हमारा जो एक ये सिंगल से कहते हैं सिंगल बॉन्ड, देन हम इससे डिनोट करते हैं ये हमारा डबल बॉन्ड आ जाता है, देन हम यहाँ पे ये ट्रिपल डिनोट करते हैं हमारा ट्रिपल बॉन्ड है, ये एक ही है सिंगल, तो ये हमारे आ जाते हैं डबल बॉन्ड, ये ट्रिपल बॉन्ड और ये हमारा सिंगल बॉन्ड, ठीक है। बस इतना याद अभी रखना है आपको। अब यहाँ पे कार्बन अगर हमारा कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड से अटैच है वो हमारा सैचुरेटेड compounds कहलाते हैं।
और इसी के अंदर सैचुरेटेड के अंदर हमारा आता है एल्केन्स, यानी कि अगर आपसे कोई सैचुरेटेड का एग्जांपल पूछे तो आप बोल सकते हो इसका एग्जांपल एल्केन्स हो जाएगा। अब एल्केन्स क्या है? Alkanes are the दो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, यानी कि वही मैंने बताया सैचुरेटेड के अंदर आता है, तो हम इसको डेफिनेशन में लिख सकते हैं कि ये एक सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होते हैं जिनका जनरल फॉर्मूला हमारा होता है C N H two N plus two. यानी कि अगर आपको ये जनरल फॉर्मूला याद हो गया तो आप कितने भी एग्जाम्पल लिख सकते हो, ये इतनी अच्छी चीज़ होती है। जैसे मैं आपको अभी दिखाता हूँ एल्केन्स का हमारा जनरल फॉर्मूला क्या है, C N H two N plus two, ठीक है। अब मुझे इस एन की जगह अगर मैं वन पुट करता हूँ तो मेरा क्या निकल के आएगा, सी और एच, और वन यहाँ पुट किया दो हो गए, दो चार, यानी कि C H four. Two put करते हैं तो क्या निकल के आता है, सी टू और एच, टू इधर पुट किया टू टू फोर और दो six, C two H six, ठीक है फ्रेंड। थ्री करते हैं तो कितना आएगा यहाँ पे, C three H three six और वो सी थ्री एच एट। तो आप देख रहे हैं कितने सिंपल, मतलब ये सारे के सारे हमारे किसके एग्जांपल है, एल्केन्स के। बस हम क्या कर रहे हैं, वैल्यू पुट करते जा रहे हैं एन की जगह पे और हमारे एग्जांपल बनते जा रहे हैं। तो इसी तरह हम जो बहुत सारे एग्जांपल बना सकते हैं, बस हमको ये जनरल फॉर्मूला याद होना चाहिए। अब इसके जो पहचान मेन क्या है कि ये कंटेन करते हैं हमारे कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड, यानी कि यहाँ पे जो हमारे कार्बन कार्बन फॉर्म हो रहे हैं, ये वाला है, हमने एग्जाम्पल देखा, ये हमारा सिंगल बॉन्ड होगा तो ये हमारे एल्केन्स कहलाते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल देख लो, मीथेन है तो कार्बन के साथ ये चार हाइड्रोजन अटैच है सिंगल बॉन्ड के साथ। ईथेन है, यहाँ पे ये दो कार्बन यानी कि ये आपस में अटैच है, देन यहाँ पे ये हाइड्रोजन अटैच है सिंगल बॉन्ड के साथ। अब हम समझते हैं अपने अनसैचुरेटेड compounds के बारे में। मतलब हमने यहाँ पे ये देख लिया, सैचुरेटेड देख लिया, एल्केन्स देख लिया। अब इसके बाद हमारा दूसरा यहाँ पे आता है अनसैचुरेटेड। तो वही था सिंपल कि सैचुरेटेड के अंदर हमारे क्या हो रहे थे कि जो कार्बन कार्बन के बीच बॉन्ड फॉर्म हो रहा है वो हमारा सिंगल बॉन्ड हो रहा था। और ये मैं बता दूं, ये हमारा सिंगल था, ये डबल बॉन्ड होते हैं यानी कि इस तरह दो, और ये हमारे ट्रिपल बॉन्ड होते हैं। तो जो अब हमारे अनसैचुरेटेड होते हैं इसमें ये कार्बन कार्बन के बीच हमारा जो बॉन्ड फॉर्म होगा वो या तो ये डबल वाला होगा या ये हमारा क्या होगा, ट्रिपल वाला होगा। अगर ये सिचुएशन हमारी किसी compound के अंदर होती है तब वो compound हमारा क्या कहलाता है, अनसैचुरेटेड कहलाता है, ठीक है। अब इसके अंदर भी हमारे पार्ट्स आ रहे थे, सब पार्ट्स वो यहाँ पे देखे थे, ये हमारे दो तरह से होगा, एल्कीन्स और एल्काइंस, ठीक है। तो वही सिंपल सी बात है कि ये हमारी दो चीजें यहाँ पे देखी, अनसैचुरेटेड के अंदर दो चीज थी, अगर डबल बॉन्ड है तब, ट्रिपल बॉन्ड है तब। तो अगर डबल बॉन्ड है तो वो हमारा क्या हो जाएगा, एल्कीन्स, और अगर सॉरी एल्कीन्स, और अगर ट्रिपल बॉन्ड है तो वो हमारा क्या हो जाएगा, एल्काइंस हो जाएगा। इतना सा डिफरेंस है। अनसैचुरेटेड के अंदर दोनों आते थे, डबल और ट्रिपल बॉन्ड वाले, और एल्कीन्स है तो डबल बॉन्ड, एल्काइंस है तो ट्रिपल बॉन्ड। अब चलो हम इनके डेफिनेशन और एग्जांपल समझते हैं। तो एल्कीन्स हमारे वो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होते हैं जिनका जनरल फॉर्मूला क्या होता है, C N H two N. अब ये हमको बहुत जरूरी है ये चीज जानना, जैसे हमको अगर जनमूल जन हो, अब ये चीज जानना बहुत जरूरी है, अगर हमको किसी का जनरल फॉर्मूला याद हो गया तो हम उस कंपाउंड के कितने भी एग्जाम्पल बना सकते हैं, कितने भी एग्जाम्पल। इसका हमारा क्या है, C N S two N, ठीक है, तो वही है। लेकिन जो एल्कीन्स होते हैं ना, इसकी ये होती है शर्त कि इसमें हम मिनिमम टू वैल्यू पुट करेंगे, वन पुट नहीं करेंगे, वन करेंगे। तो आपको एक चीज़ पता होगी, जो हमारे कार्बन होता है इसकी हमारी क्या होती है, मिनिमम चार वैलेंसी। तो हमें ये शर्त करना बहुत जरूरी होता है कि कार्बन की हमारी वैलेंसी बिल्कुल फिट हो, और हाइड्रोजन की कितनी होती है, एक होती है। तो ये भी हमें जरूरी होती है कि हाइड्रोजन के साथ एक ही बॉन्ड अटैच हो सके। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रख के ये बनाया गया है कि जो हमारा ये है एल्कीन्स है, इसमें हमारे सिर्फ दो, दो से मतलब स्टार्ट करेंगे तब हमारा ये फॉर्मूला बनता है। अगर हम इसमें दो पुट करें क्या निकल के आता है, सी टू एच फोर। तीन पुट करें तब क्या हमारा निकल के आता है, सी थ्री एच सिक्स। चार पुट करें तब क्या निकल के आता है, सी फोर एच एट। इस तरह हमारे कंपाउंड फॉर्म होते हैं और यही इसकी कार्बन है। और वही कि इसमें एटलीस्ट वन कार्बन से कार्बन के बीच डबल बॉन्ड होना चाहिए, तो वही एक डबल बॉन्ड होना चाहिए। और जनरल फॉर्मूला इसका होता है C N H two N. तो अभी हमारे लिए इसके में इतना ही है, बाकी आगे जाके इसके ऊपर पूरे पूरे चैप्टर हैं तो उसको हम डिटेल्स में स्टडी करेंगे। एग्जाम्पल देखें, ईथेन हो गया, यानी कि जहां देखो कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन ये देखिए जुड़े हुए हैं। फिर यहाँ पे प्रोपीन हो गए ये। अब अगर हम इस चीज को देखें तो ये क्या है, कार्बन दो है तो सी टू, और हाइड्रोजन कितने हैं, वन टू थ्री फोर, तो हाइड्रोजन कितने हो गए फोर। अब हम यहाँ पे देखें ध्यान से सी टू एच फोर, मतलब देखो यही वाला है जब हमने सिचुएशन ये पुट की थी। इधर देखें कार्बन कितने हैं, वन टू थ्री, तो हम यहाँ लिखें कार्बन थ्री। हाइड्रोजन कितने हैं, one two three four five six, तो हाइड्रोजन हो गए सिक्स। सिचुएशन देखें सी थ्री एच सिक्स ये है हमारा, यानी कि जब हमने यहाँ पे वैल्यू तीन पुट की थी, यानी कि हम देख रहे हैं वही हमारे एग्जाम्पल है। हम यानी कि एग्जाम्पल हम कितने भी फॉर्म यहाँ पे कर सकते हैं। और बाकी कार्बन की जो हमारी बैलेंस है चार से बिगड़नी चाहिए, उसी के बेस पे हम इसका स्ट्रक्चर बना सकते हैं। तो स्ट्रक्चर बनाना हम आगे सीखेंगे। देन हमारा आता है यहाँ पे एल्काइंस। तो एल्काइंस हमारे सिंपल वही अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होते हैं, जिसका जनरल फॉर्मूला हमारा होता है C N H two N minus two. और उसके बाद वही कि इसके अंदर हमारे क्या होते हैं, ट्रिपल बॉन्ड तीन होते हैं। एग्जाम्पल देखें तो हमारा ईथाइन हो गया, जैसे देखो कार्बन के बीच में यहाँ पे क्या है, ट्रिपल बॉन्ड लगा हुआ है, तो ये हमारा क्या हो गया एक एल्काइन। यहाँ पे देखो कार्बन के बीच हमारा क्या लगा हुआ है, ट्रिपल बॉन्ड लगा हुआ है, ये हमारा क्या हो गया प्रोपाइन। और इसके भी जनरल फॉर्मूला में हम एक नहीं पुट करेंगे, दो ही पुट करेंगे, क्योंकि अगर हमें कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड बनाना है तो हमें दो कार्बन तो एटलीस्ट चाहिए ही ना। और दो कार्बन कब मिलेंगे, जब ये सी एन है, अगर यहाँ पे वन कर देंगे तो कार्बन एक हो जाएगा, और कार्बन तो हमको दो चाहिए, यहाँ भी सी एन है तो कार्बन एक हो जाएगा। इसलिए हम इसमें क्या करेंगे, टू या दो से आगे के पुट करेंगे वैल्यू। तो हम देखते हैं एक आध पुट करके, अगर हम दो पुट करते हैं तो क्या निकल के आता है हमारा सी टू, फिर एन, यहाँ पे टू पुट करेंगे फोर हो जाएगा, माइनस टू यानी कि टू, यानी कि सी टू एच टू। और अगर हम इसको बनाएं तो एच आ गया, फिर यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड आ जाएगा और ये सी एच। तो इस तरह हमारा ये फॉर्मूला होगा। थ्री पुट करके देखें C three H six minus two यानी कि कितना बचा यहाँ पे फोर, तो यानी कि सी थ्री एच फोर।
तो वही यहाँ पे है, ये हमारा सी टू एच टू और ये हमारा सी टू सी थ्री और एच फोर। तो आई होप आप लोग ये समझ चुके होंगे। अब हम नेक्स्ट अपनी समझते हैं क्लासिफिकेशन यहाँ पे Cyclic और क्लोज्ड चैन की, देन इसके अंदर के सारे के सारे हम ये समझते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो पहला हमारा यहाँ पे आता है Cyclic Structure क्या होते हैं। तो सिंपल वही हमारे जो कार्बन कार्बन के जो हमारे Structure बन रही थे, अभी हमने इतने बनाए, बस इसमें इतना होना चाहिए कि जो हमारा ये स्ट्रेट है ये, तो उसमें क्या होना चाहिए, हमारा Cyclic फॉर्म में होना चाहिए। मतलब क्या है, क्लोज्ड Structure होना चाहिए। जैसे एग्जांपल देखें साइक्लोप्रोपेन का है तो है वही हमारा प्रोपेन। प्रोपेन हमारा क्या था, अगर हम एग्जाम्पल में देखें C H three C H two C H three, ये हमारा क्या है, प्रोपेन है। अब हमने क्या किया, इसको Cyclic बनाना है, हमने क्या किया, इस वाले कार्बन को उठा के इस वाले कार्बन से जोड़ दिया, और जब इसको जोड़ेंगे तो बॉन्ड के चक्कर में एक एक हाइड्रोजन कम हो जाएगा। तो वही मैं आपको अगर यहाँ पे अच्छे से करके दिखाता हूँ अभी, तो ये देखिए ये हमारा क्या है यहाँ पे ईथेन है पूरा का पूरा। ठीक है फ्रेंड, अब यहाँ पे हमने इसको ब्रॉड लेवल में लिया, यहाँ हमारे हाइड्रोजन अटैच है, समझ लेना। अब हमको क्या करना है, इसको क्लोज करना है, हम क्या करेंगे, इससे इसको जोड़ेंगे। अब जब इससे इसको जोड़ेंगे तो हमारी चार ही वैलेंसी होती है, तो यहाँ से हमारा हाइड्रोजन रिमूव होता है। और जब हम इसको ऐसे जोड़ेंगे तो हमारा कुछ इस तरह नीचे बेंड हो जाता है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं ये सी, इधर सी, इधर सी और इधर सी, ये हमारा S two S two S T. तो ये हमारा क्या बन गया, एक Cyclic फॉर्म में फॉर्म हो जाता है। इसी को हम बोलते हैं क्लोज्ड Structure या बोलते हैं Cyclic. ये हमारे दो तरह से होते हैं यहाँ पे, होमोसाइक्लिक देन हेटेरोसाइक्लिक। होमोसाइक्लिक का मतलब सिंपल क्या है कि यहाँ पे जो हमारे ये कंपाउंड, यहाँ पे ये वाले जो हमारे यूज हो रहे हैं, ये हमारे सिर्फ कार्बन होंगे, कार्बन के अलावा कोई अदर कंपाउंड नहीं होगा, वो हमारे कहलाते हैं होमोसाइक्लिक। और इसमें भी हमारे दो तरीके के आते हैं, डेफिनेशन वही है, एलिसाइक्लिक देन हमारे आते हैं एरोमेटिक। तो एलिसाइक्लिक में क्या हो रहा है कि ये जो हमारे कंपाउंड फॉर्म हो रही हैं ये हमारे एरोमेटिक कंपाउंड नहीं है, बेंजीन को फॉलो नहीं करता, मतलब जो बेंजीन और हकल्स रूल वगैरह होते हैं इसको फॉलो करते हैं। तो ये जो हमारे आगे आने वाले हैं ना, जैसे हकल्स रूल हो गया एरोमेटिक, ये हमारे टोटल थर्ड सेमेस्टर में। अभी आपको बस यहाँ पे इतना समझना है होमोसाइक्लिक क्या होते हैं कि वो कंपाउंड्स होते हैं जिसके बीच में हमारे ये जो कार्बन है ना, ये सिर्फ कार्बन हो गए, जो हमारे रिंग फॉर्म करने में जो हमारे कंपाउंड्स हेल्प कर रहे हैं वो हमारे कंपाउंड सिर्फ सिर्फ कार्बन होंगे। ठीक है, बाकी एलिसाइक्लिक में वही हमारा ये कंपाउंड अटैच होता है, बस आपको ये याद रखना है और इसी के एग्जांपल में आपको ये पुट कर देने हैं साइक्लोप्रोपेन, साइक्लोब्यूटेन। ठीक है, बाकी एरोमेटिक की बात की जाए तो ये हमारे वो Organic Compounds होते हैं जो क्या करते हैं, हकल रूल को फॉलो करते हैं, जैसे बेंजीन वगैरह हो गए। तो ये हमारे थर्ड सेमेस्टर में बहुत ज्यादा ब्रॉड में आएगा, अभी सिर्फ चाहो तो आप डेफिनेशन पढ़ लो, अदरवाइज कोई बात नहीं है। ठीक है, बस आपको नाम याद रखने क्या होते हैं कैसे होते हैं, और ये आप यहाँ पे नोट डाउन कर लेना। देन हमारे हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड्स आते हैं, इसकी स्टडी जो हम फोर्थ सेम में बहुत ज़्यादा ब्रॉडली करने वाले हैं। इसमें क्या है कि जो हमारे ये रिंग फॉर्म हो रही थी, इसमें ये हमारे कार्बन है ना, तो जैसे कार्बन कार्बन, तो इसमें एटलीस्ट वन यानी कि एक जगह पे कार्बन की जगह कोई और कंपाउंड फॉर्म होगा रिंग बनाने के लिए। जैसे एग्जांपल समझो ये वाला एक हमारा कंपाउंड है, तो ये सब हमारे क्या है Cyclic है, मतलब वो सॉरी ऑर्गेनिक है, कार्बन जुड़ा है, लेकिन यहाँ पे देखो एक ऑक्सीजन जुड़ गया, और ऑक्सीजन क्या कार्बन के अलावा जो और भी कोई भी एलिमेंट है वो हमारे क्या है इनऑर्गेनिक है, यानी कि ऑर्गेनिक नहीं है। तो जहाँ ऑक्सीजन लग गया तो ये हमारे क्या है हेटेरोसाइक्लिक, मतलब यहाँ पे कार्बन के अलावा भी एक कोई ऐसा एलिमेंट है जो रिंग फॉर्म करने में काम आ रहा है, रिंग फॉर्म करने में यूज हो रहा है, वही यहाँ पे है हमारा थायोफिन। तो ये हमारे सिंपल एग्जांपल थे, आप यहाँ स्टडी कर सकते हैं। तो आई होप आप लोगों को ये क्लासिफिकेशन समझ आई होगी। आपको बस सबको याद रखना है, बना देना है, फिर सबकी डेफिनेशन और एग्जाम्पल एक एक लिख देना है। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो, समझ आया आपको कि नहीं, कैसा चल रहा है, अपना फीडबैक जरूर कमेंट करके हमें बताना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाकी बायोकेमिस्ट्री भी हम दो दिन बाद शायद स्टार्ट कर देंगे। तो मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए friends thank you, take care and bye bye.